जितने भी प्लांट लवर होते हैं ना, उनको हमेशा प्लांटर्स की कमी रहती है। तो पाँच दस रुपये में आप फ्री का एक बड़ा planter रेडी कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. आइए तैयार करते हैं एक अच्छा सा planter.
दो जगह अचार रखा हुआ था फ्रेंड्स, तो मैंने एक ही में कर दिया दोनों, और इस डब्बे को कर लिया खाली। फिर जितना भी ऑयल था एक पेपर की हेल्प से मैंने उसको पहले सब पोंछ दिया और उसके बाद स्क्रब से मैंने थोड़ा थोड़ा सा इसको साफ़ कर लिया है। अभी उतना तो नहीं साफ़ हुआ है, लेकिन इस पर पेंट लगा देंगे, ये नीट एंड क्लीन लगने लगेगा। और इसको भी यूज़ करेंगे। मैंने यहाँ पर भी होल बना दिए हुए हैं, एक ये और एक ये, और साथ में इस पर ड्रेनेज होल बना दिए हैं। Plastic का container है तो ज़्यादा से होल बनाना ज़रूरी होता है, क्योंकि इसमें होल्स नहीं होते हैं छोटे-छोटे, इस वजह से पानी ये सोख नहीं करता है। तो चलिए पहले मैं इसको पेंट लगा देती हूँ, इसे सूखने रखती हूँ और साथ में मैं अपनी क्यारी से मिट्टी जो तैयार रहती है उसको भर कर लेकर आई हूँ। इसमें सैंड है और सॉइल है और साथ में ये गोट पूप का फर्टिलाइज़र है जो मैं इसी मिट्टी में दबा कर रखती हूँ और ये तैयार हो जाती है, बस रेडी होती है भरने के लिए। और साथ में किचन वेस्ट, चाय की पत्ती और सब्जियों के छिलके। तो बस पहले हम इसको पेंट लगा देते हैं, फिर इसको भरते हैं।
इस टाइम मेरे पास यही कलर अवेलेबल है, ये एनामल कलर है जो लोहे या ग्रिल वगैरह पे करते हैं। ये पानी से वॉश नहीं होता है, इस वजह से प्लांटर्स पे काफ़ी टिकाऊ होता है। येलो कलर वैसे भी अच्छा ही है और इस ग्रीन को छिपाना है हमें। तो बस इसी पर थोड़ी सी डिज़ाइन हम डालेंगे और इसके लिए बस सिर्फ इतना छोटा सा पीस लीजिए फैब्रिक का, इसी से हम करते हैं, या आपके पास कॉटन हो उसे कर लीजिए। और ब्रश वगैरह से हम नहीं करते हैं, इससे बहुत आसान होता है।
जितना यहाँ लिखा लिखा हुआ सा है मैं उसको हाइड कर देती हूँ। अभी तो मेरे एक हाथ में कैमरा है इसलिए ये डब्बा हिल रहा है, थोड़ी देर बाद मैं आपके साथ शो करूँगी। इसको पहले पेंट कर लेते हैं और हाँ, दो कोट लगाकर पेंट करेंगे ताकि अच्छे से हो जाए। थोड़े से इसमें कंगूरे बना लेते हैं इस पट्टी के ऊपर और नीचे। घर में बनाए हुए container से आप जो planter बनाते हैं वो यूनिक होते हैं, साथ में आपकी बगिया को कलरफुल बना देते हैं और फ्री के भी होते हैं, लाइट वेट भी होते हैं। इसको बनाने के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, तो आप बनाइए ज़रूर।
ये planter पेंट होकर रेडी हो चुका है। अब बस इसको हम थोड़ी देर सुखा लेते हैं। धूप में ही रखा हुआ है तो जल्दी सूख जाएगा। हो सकता है कि आधा घंटा या एक घंटे में बिल्कुल फिक्स हो जाएगा ये पेंट।
एक तो आजकल शाम बहुत जल्दी हो जाती है, शाम होती है तो अंधेरा हो जाता है और वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना हो इस वजह से फ्रेंड्स मैंने इसको फिल करके आपके साथ शो कर रही हूँ। लेकिन इसकी रिपोर्टिंग हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं इस वीडियो के पार्ट टू में। तो पार्ट टू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं। और जब हम सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन पर हमें क्लिक करना होता है ताकि मैं जितनी भी वीडियो आपके साथ शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। वैसे भी शाम के टाइम किसी भी प्लांट को रिपोर्ट करना बहुत अच्छा होता है क्योंकि रात भर में ह्यूमिडिटी होती है जिसकी वजह से प्लांट सूखता नहीं है। और आप इसको पूरी तरह से वाटर कर दीजिए। जो planter मैंने खाली किया हुआ है इसमें से एक प्लांट निकाला है, उसमें भी मैंने थोड़ी सी मिट्टी डाल दी हुई है। और इस खूबसूरत से फ्री के planter के लिए एक लाइक तो बनता ही है फ्रेंड्स, तो जाने से पहले लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।